पूरे देश में वैक्सिनेशन अभियान के तहट आज से एक नया चरण शुरू हुआ है जिसमें 60 साल से जादा उम्र के लोगों और 45 साल से उपर की उम्र वाले ऐसे लोग जो किसी गंभीर बिमारी से ग्रसित हैं उन सब का वैक्सिनेशन किया जा रहा है लेकिन इसके पाव सब्सक्राइब करें और इसका में रीजन है डर लोगों में डर बिल्कुल खतम हो गया है अनको लग रहा है हमने फर्स्स डोस लगवा लिया तो बिल्कुल ठीक है अने जुकेशन नॉलिच नहीं है कि हां सेकिंड डोस भी लगवानी है चार हफते बाद और हॉस्पटल का स्टाफ भी कम जा रहा है सब को यह लग रहा है कि चार से छे हफते में लगवा सकते हैं त ताकि दो दिन हमें रेस्ट भी मिल जाए तो यही कुछ रीजन से जिसके कारण हमारा सेकिंड डोस में टॉर्णावट काम हो रहा है आपने भी first dose vaccination का लिया हुए, vaccine का लिया हुए first dose. आपको अभी कितने दिन due है और आपका, मतलब कितना second dose लगवाने में कितना delay हो रहा है? मैंने first dose in the end of January लगवाया था. मेरा second dose due है. कुछ दिन पहले ही मुझे लगवाना था. पर क्योंकि flu हो गया था, so I thought कि मैं अभी इसको pass कर जाओं और उसके बाद ही लगवा हूँ. So, जल्दी ही मैं कोशिश करूंगी कल्या पर्सों में, जैसे ही मैं को slot मिलता है, मैं जाके लगवा हूँ. Because, जैसे कि आप जान रहे हैं, आज से हमारे senior citizens का भी शिरू हो गया है, तो पहले हमें तवज़ों नहीं ही देनी है, पहले वो आ जाए, उनको लगवा दे, और फिर जैसे ही हम लोगों को slot मिलेगा, हम धीरे-धीरे एकिक कर के अपना vaccine का ये schedule पूरा करेंगे. जैसे आपने का कि कोई दिक्कत आगे, जैसे फ्लू हो गया या कोई और प्रॉब्लम है, इसको देखते हो अभी क्या healthcare workers का जो number है, ये भी एक रीजन लगता है आपको कि वो कम आ रहे हैं second dose के लिए? हाँ, बिल्कुल क्यूंकि अभी abrupt change in climate हुआ है, एकदम से ठंड से गरम हुआ है, तो कई लोगों में flu के symptoms हैं, changes आ रहे हैं, तो इसलिए भी कुछ healthcare workers नहीं जा रहे हैं vaccine लगवाने, और जब अपने ये अस्पताल में तो हो सकता है, उसे taken for granted भी ले रहे हैं कि चल आज नहीं कल नहीं परसो, तो में भी ये भी एक major reason है, जो मैं अपने लिए भी सोच सकती हूँ, और 28 तारिक को, 28 दिन की जर से बात करें, तो 28 दिन जरूरी है कि आप 28 में दिन ही second dose ले ले या उसमें भी कुछ दिन जो हैं वो available होते हैं कि आप इतने दिन बात भी जा कर अप लगा सक है कि 28 दिन से ही हमें message आने शुरू हो जाते हैं, calls आते हैं, हमें encourage किया जाता है, मैं आपको खुद कह रही हूँ, पिछले almost one week से मुझे daily call आता है कि माम please कल जाईए और vaccine लगवाईए और लगवाने के बाद हमें inform भी कीजिए कि आपने अपना second dose लगवा लिए है, आप जल क्या कुछ आप लोग लोगों को motivate करने के लिए जाग रुख करने के लिए कुछ कर रहे हैं या जो आपके healthcare workers हैं जो भी second dose के लिए नहीं जा रहे हैं, उनके लिए कुछ कर रहे हैं, सबसे ज़्यादा मोटिवेट तो हमारे माननी है, प्रधान मंतरी ने आत सुबे किया है, उन्होंने vaccine लगवाई है और उन से ज़्यादा प्रोथसाहन और encouragement कोई नहीं दे सकता, जेनरल पबलिक को बताया है कि वो भी safe हैं और हमें हमारे doctors, हमारे scientists और हमारे देश पे पूरा विश्वास होना चाहिए, और ये vaccine लगवाके उन्होंने यही एक संदेश हम सबको दिया है, और मुझे लगता है कि जैसे ही उन्होंने लगवाया, उसके बाद से हमारे senior citizens बहुत आने शुरू हो गए, और कही हो के तो ये word भी थे कि मोदी जी ने लगवा लिया है, तो हमें भी अब लगवाना है, तो मैं वहीं से ही अभी आ रही हूं जैसा कि आपने देखा, तो काफी लोग turn up कर रहे हैं, और कोशिश करते हैं कि हम अपना target आज 5 बचे तक पूरा कर सके, और ये भी कोशिश रहेगी कि healthcare workers जिनका dose बाकी है, उनको भी बुला कि आप वो numbers पूरा कर वाले second dose, हाँ बिल्कुल, second dose and senior citizens अभी हम इसी को इसी पर focus कर रहे हैं और कोशिश काफी due है, लेकिन कई ऐसी दिक्कते होती हैं, जिसके चलते लोग कुछ दिन तक अपना second dose नहीं लगवा पा रहे हैं, या कई बार होता है कि आप उसी hospital में काम कर रहे हैं, तो ये भी मन में एक ख्याल उठता है कि हम अब भी जाके, आज नहीं तो हम कल ये dose लगवा लेंग की नंबर्स में कमी देखी जा रहे हैं, लेकिन उमीद सभी डॉक्टरों से कर रहे हैं कि जल से जल इसको पूरा कर लिया जाएगा, कैमरा बसन रभीश पांडे के सांथ, अंजली सिंग, ABP News, दिली झाल झाल झाल